नमस्कार आप देख रहे हैं NTR News आपके साथ मैं हूँ रशना बंसर शुरुबात बड़ी खबर के साथ करेंगे मौन्सून सत्र की शुरुबात जैसे ही हुई विपक्ष ने दोरदार हंगामा किया और नतीजा ये रहा कि राज्य सभा और लोग सभा दोनों ही की कारवाही स्थगित करनी पड़ी है प्रधान मंत्री अपना भाशन दे रहे थे उसी दोरान विपक्ष लगातार नारेबाजी करता रहा हो हंगामा चलता रहा और अब नतीजा ये कि लोग सभा की कारवाही को दो वज़े तक के लिए स्थगित करना पड़ा है और राज्य सभा में भी जोरदार हंगामे के पा कि विपक्ष चाहता है कि ना महिलाओं को बोलने दिया जाए ना किसान के बेटों को बोलने दिया जाए ना ही दलितों का कोई विकास हो क्योंकि विपक्ष की मानसिक्ता महिला विरोधी है दलित विरोधी है और किसानों को आगे बढ़ते हुए देखना नहीं चाहता है वि अतीजा ये कि मौनसून सत्रु की शुर्वात हंगामेदार हुई और राज्यसभा लोगसभा दोनों ही सदनों में हंगामे के चलते कारवाही को सगित करना पड़ा है। प्रधानमंत्री कह रहे हैं कि विपक्ष नहीं चाहता महिलाएं आगे बढ़ें, महिलाएं सदनों में बोलें, महिला विरोधी ये माल सकता है, साथी साथ दलित विरोधी माल सकता भी विपक्ष के लिए प्रधानमंत्री नरेंड मोदी ने बोली है। प्रधान मंत्री लगातार अपना भाशन दे रहे थे और नतीजा ये रहा कि प्रधान मंत्री को बीच में बैठना पड़ा मैं सोच रहा था कि आज सदंद में एक उस्था का वातावर्ण होगा क्योंकि बहुत बड़ी मात्रा में हमारी महिला सांसर मंत्री बनी है आज मुझे खुशी होती कि बहुत बड़ी मात्रा में हमारे दलीत भाई मंत्री बने है खुशी होती आज हमारे आजिवासी शुजूर्ट ट्राइब के सरे साथी बहुत बड़ी मात्रा में मंत्री बने है सब को खुशी होती मान्य अद्द्द जी इस बार पदर में हमारे साथी सांसर जो किसान परिवार से हैं ग्रामिल परिवेश के हैं सामाजी आर्थी गृप से पीछडे वर्क से हैं ओबीशी समाच से हैं बहुत बड़ी मात्रा में उनको मंत्री पल्षक में बोका मिला उनका परिशे करने का आनद होता हर बैंक पर से बैंक को थपषपा करके उनका गवरोग किया दया होता लेकिन शायत देश के दलिक मंत्री बने देश की महिला मंत्री बने देश के OBC मंत्री बने मंत्री मंदल में नव नियुक्त सदस्यों को लोग सभा में इंट्रोडिल समझा जाए